नमस्कार, स्वागत है आपका Live Khabar में। मैं हूं आपके साथ पूजा झा। चलिए एक नजर डालते हैं यूपी की कुछ बड़ी खबरों की ओर। फैजाबाद में मिशन मोदी अगेन पीएम की जिला संगठन के विस्तार के लिए बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें अवध प्रांत के अध्यक्ष समेत ब्लॉक के कार्यकर्ताओं ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम का संचालन मोदी अगेन पीएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष महंत डॉक्टर रामविलास दास वेदांती ने किया। इसके साथ ही उन्होंने कार्यक्रम में मौजूद सभी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि पीएम मोदी ने आगामी दो हज़ार उन्नीस में दोबारा भारत का प्रधानमंत्री बनने का संकल्प लिया है, जिसके लिए वो खुद सभी विधानसभा इलाकों का भ्रमण कर आम जनता के बीच जाकर अपनी सरकार की उपलब्धियों की जानकारी देंगे। भले ही हाई कोर्ट ने हर्ष फायरिंग पर रोक लगा दी हो, लेकिन लोग हर्ष फायरिंग करने से बाज नहीं आ रहे हैं और आए दिन नए नए हादसों को दावत देते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ बागपत के बिनौली थाना इलाके के जीवाना गुलियान गांव में, जहां देर रात शादी समारोह के दौरान हुई हर्ष फायरिंग में एक बच्चे को गोली लग गई। बच्चे को गंभीर हालत में उपचार के लिए एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। फिलहाल पुलिस ने एक आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और मामले की जांच में जुट गई है। वहीं बागपत के ही छपरौली थाना इलाके के बड़ौत और छपरौली रोड पर एक बड़ा हादसा हो गया। दरअसल एक रिट्स कार ने बाइक को टक्कर मार दी, जिससे बाइक सवार तीन युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि तीनों युवक बाइक पर सवार होकर घर वापस जा रहे थे। वहीं हादसे के बाद से ही कार चालक मौके से फरार हो गया। फिलहाल पुलिस ने युवकों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और फरार कार चालक की तलाश में जुट गई है। वहीं औरैया के एक प्राइवेट अस्पताल में झोला छाप डॉक्टरों की लापरवाही से एक गर्भवती महिला और उसके बच्चे की जान चली गई, जिसके बाद गुस्साए परिजनों ने शव को अस्पताल के बाहर रख हंगामा काटा। वहीं हंगामे की सूचना मिलते ही सदर कोतवाल सहित फोर्स और सी ओ सिटी मौके पर पहुंचे और परिजनों की तहरीर पर मामला दर्ज कर स्वास्थ्य विभाग के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है।
प्रेग्नेंट लेडी थी, वो आई थी और उनकी और उनके बच्चे की, जो गर्भ में बच्चा था, दोनों की मृत्यु हो गई है। और परिजनों ने आरोप लगाया है कि ये डॉक्टर ने और उनके जो नर्सिंग स्टाफ है उन्होंने मिलकर इसकी हत्या की है। तो गैर इजाजतन हत्या का एक अभियोग पंजीकृत किया गया है और विवेचना की जा रही है।
उत्तर प्रदेश के मऊ जिले के D C S K P G college में एडमिशन न होने से नाराज छात्रों ने स्कूल प्रशासन के खिलाफ कलेक्ट्रेट में धरना प्रदर्शन किया और जिला अधिकारी को अपनी मांग का एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें छात्रों ने मांग की है कि नगर इलाके में एकमात्र कॉलेज में पंद्रह सौ छात्रों की सीटें हैं, लेकिन एडमिशन मात्र ग्यारह सौ छात्रों का ही हुआ है, इसलिए कॉलेज प्रशासन बची हुई सीटों पर जल्द से जल्द एडमिशन करवाए। वहीं इस बारे में कॉलेज के छात्र संघ अध्यक्ष राघवेंद्र सिंह का क्या कहना है, आइए सुनाते हैं आपको।
हम लोग इस मांग को लेकर धरना चाहेंगे, चूँकि जिले के मुख्य college D C S K P G college में छात्रों की जो बी ए की सीटें वह पंद्रह सौ सीटें हैं, जिसमें मात्र ग्यारह सौ सीटों पर एडमिशन लिया गया है, बाकी चार सौ सीटें खाली हैं।
हम्म
हम लोग चाह रहे हैं उस पर जो भी छात्र कॉलेज में आ रहे हैं, लगभग सात सौ छात्र जो कॉलेज में आ रहे हैं प्राचार्य जी से मिल रहे हैं और प्राचार्य जी का कहना है कि हम एडमिशन नहीं लेंगे और हम लोग चाहते हैं कि इस पर एडमिशन लिया जाए।
हम्म क्यों नहीं ले पा ले रहे हैं, क्या बता रहे हैं वो?
उनका कहना है कि जो ऑनलाइन डेट था वो खत्म हो चुका है, इसलिए हम डेट नहीं ले रहा। हम लोग चाहते हैं कुछ डेट को वो बढ़ाएं और फिर से एडमिशन लेने की कृपा करें।
ऐसे में छात्रों का भविष्य अंधकारमय लग रहा है, आप किस तरह से लड़ाई लड़ेंगे आगे?
हम लोग इसके लिए चाहे जिस हद तक जाना जाएंगे, इसके लिए रोड जाम, आंदोलन, सरकार तक जो भी चीज़ें करनी हो वो सब करने के लिए हम तैयार हैं।
मऊ जिले के कलेक्ट्रेट में मनोरंजन कर विभाग के कर्मचारियों ने दो दिन का कार्य बहिष्कार कर अपना विरोध जताया, जिसके चलते मनोरंजन कर विभाग का काम पूरी तरह से ठप हो गया है। इस बात की जानकारी देते हुए मनोरंजन कर निरीक्षक एस एन रावत ने बताया कि उत्तर प्रदेश सरकार ने जी एस टी लागू करने के बाद हमारे विभाग के सभी अधिकारी और छोटे बड़े बाबू से लेकर चपरासियों को वाणिज्य कर विभाग से सम्बद्ध कर दिया था, लेकिन उसके बाद निरीक्षकों को न तो मनोरंजन कर विभाग में कोई कार्य दिया गया और न ही वाणिज्य कर विभाग से सम्बद्ध किया गया, जिसकी वजह से वो कई महीनों से कोई काम नहीं कर पा रहे हैं। लोकसभा पार्लियामेंट्री इंटर्नशिप प्रोग्राम में शामिल होने आए बीस देशों के प्रतिनिधियों ने संसद भवन और विधानसभा में ट्रेनिंग के बाद भगवान राम के दर्शन करने अयोध्या पहुंचे, जहां उन्होंने राम जी के दर्शन कर अयोध्या में स्थित अंतर्राष्ट्रीय रामकथा संग्रहालय को भी देखा। इस दौरान विदेशों से सैंतालीस सदस्यों के साथ तीन भारत के लोकसभा मिनिस्ट्री के सदस्य भी मौजूद रहे। आपको बता दें, ये लोग देश के लोकतंत्र कार्यों को समझने के लिए कई देशों के प्रतिनिधि पार्लियामेंट्री इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत एक महीने के लिए भारत आए हैं। रामपुर में अनुसूचित जाति वित्त और विकास निगम के अध्यक्ष डॉक्टर लालजी प्रसाद निर्मल आज रामपुर पहुंचे, जहां उन्होंने गेस्ट हाउस में एक प्रेस वार्ता कर केंद्र सरकार की दलितों के लिए चलाई जा रही योजना स्टैंड अप इंडिया के बारे में विस्तार से बताया और कहा, देश का आजादी के बाद पहली बार प्रधानमंत्री मोदी का दलित एजेंडा सामने आया है, जिसे इतिहास कभी नहीं भूलेगा। लेकिन इसके लिए दलितों को भी आर्थिक रूप से मजबूत होना होगा। इसके साथ ही उन्होंने बसपा सुप्रीमो और सपा सुप्रीमो पर धावा बोलते हुए कहा कि मायावती और अखिलेश दलित विरोधी हैं।
वहीं मऊ जिले के मधुबन थाना इलाके में घरेलू झगड़े में एक व्यक्ति ने अपने छह साल की बेटी और छह महीने के बच्चे को टब में डुबो डुबो कर मार दिया। साथ ही उसने अपनी पत्नी की भी गला दबाकर हत्या कर दी, जिसके बाद आरोपी पति ने खुद पुलिस को इस बात की सूचना दी और पुलिस से कहा कि वो नदी में कूदकर अपनी जान दे रहा है। वहीं सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी के घर से महिला और बच्चे के शव को बरामद किया। इसके बाद पुलिस हत्यारे पति की तलाश में जुट गई है। वहीं दूसरी तरफ आरोपी पति ने नदी में कूदकर अपनी जान दे दी। फिलहाल पुलिस आरोपी को नदी में सर्च कर रही है, लेकिन अभी तक पुलिस को आरोपी के बारे में कुछ मालूम नहीं चला है।
लखनऊ में पुलिस आई है, ये लखनऊ में हत्या हो गई है। तीन हत्याएं हुई हैं। एक लड़का था लक्ष्मी शंकर मौर्य, सन ऑफ सुखलाल मौर्य, स्वर्गीय, उसके पिताजी मर चुके हैं, उसके पिताजी मर चुके हैं। और वो जो है तीन भाई था, एक भाई कलकत्ता रहता है, एक भाई गुड़गांव और सबसे छोटा भाई था। आज ही अपनी पत्नी को ससुराल से लेके आया है। दोपहर में दोपहर में ससुराल से अपने परिवार को लेके आया है और उसके बाद से हत्या करके और घर में ताला बंद करके निकल गया है। और हंड्रेड नंबर पर फ़ोन किया है कि तीन हत्याएं कर दिया हूँ, घर में लाश पड़ी है, ले आके आप लोग उठा लीजिए और मैं भी आत्महत्या करने जा रहा हूँ। लोकेशन पुल के पास पुल पर मिला है उसका कि गाड़ी उसकी खड़ी है, एच आर नंबर है उसका, हरियाणा का नंबर है, होंडा साइन गाड़ी है।
और अमरोहा में एक दर्दनाक हादसा हो गया। तेज बारिश के चलते जर्जर हो चुके इमामबाड़े की दीवार गिरने से दो बच्चों की मौत हो गई और दो बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए, जिनको इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर किया गया है। वहीं इस हादसे की खबर मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने राहत और बचाव कार्य किया। खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए Live Khabar.